Good morning class 4, today we will understand math reason work, question is convert meter into kilometer, so meter को kilometer में convert करना है, तो सबसे पहले हमें पता होना चाएं, 1000 मेटर से 1 km बनता है, यानि कि 1 meter में 1 upon 1000 km होते हैं, ये हमें पता होना चाएं सबसे पहले तो, तो first question देखेंगे, 15,000 meter, 15,000 meter है, अब इसको kilometer में जब हम change करेंगे, तो क्या करेंगे 1000 से divide कर देंगे तो 15,000 को जब हमने 1000 से divide करिया अब 1000 से क्यों divide किया है क्योंकि 1 meter में 1 upon 1000 km होते है 1000 से divide किया तो कितना जाएगा 15 km ठीक है इसी तरह आपको ये questions भी same इसी formula की help से इसी pattern से करने हैं आपको अब second question देखेंगे convert km and meter into meter यानि कि इसमें बिलकुल इस वाले questions का बिलकुल opposite हो जाएगा इसमें हमने 1000 से divide किया है इसमें multiply करेंगे क्योंकि जब हम kilometer को meter में change करते हैं 1000 से multiply करते हैं क्योंकि एक kilometer में 1000 meter होते हैं first question देखेंगे 3 kilometer 510 meter ठीक है? 3 kilometer 510 meter जब हम change करेंगे तो देखेंगे, किलो मीटर की जगे हम क्या करेंगे, 1000 से मल्टिप्लाइ कर देंगे, तो 3 मल्टिप्लाइ 1000 प्लस 510, 510 ऐसे ही प्लस हो जाएगा, क्योंकि यह अल्रेडी मीटर में दिया हुआ है, ठीके, तो इसको चेंज करने की जुरत में इसे हम डियर 만들어 विछेंगे, यसे हम प्लस प्लस 510, 1000 प्लस 510 कितना हो गया, 3510 मीटर, तो यह हमारा क्लो मीटर से मीटर में चेंज हो गया, तो आपको सेम इसी पैटरन से यह भी चेंज करने है, ठीके, यही यही तरीके से आपको लगाना है जहां पर भी किलो मीटर है वहाँ पर आपको 1000 से मल्टिप्लाइ कर देनी है ओके स्टुटेंट्स आप ये अपनी नोट बुक में करेंगे और अच्छे से इनकी प्रैक्टिस भी करेंगे थैंक यू